Hey guys, Radhe Radhe, good morning, welcome back to my channel Kishori govind. मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पे हो गई है सुबह और मेरा काम जो कि स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे मैं झाड़ू लगाने वाली हूँ, पूरा घर जो थोड़ा बहुत बिखरा हुआ है उसको समेट के रखने वाली हूँ। और आज है Ekadashi, तो आज Ekadashi का मेरा फास्ट है। तो मैं तो अभी सोकर उठी और उसके बाद ब्रश किया और फिर फटाफट से काम में लग गई हूँ। तो सारा घर का काम करूँगी, उसके बाद फिर पूजा पाठ करूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं झाड़ू लगा लेती हूँ फटाफट से, उसके बाद किचन का काम निपटाऊँगी। तो यहाँ पे किचन में जो थोड़ा बहुत बिखरा हुआ है वो सब समेट लूँगी और उसके बाद बर्तन वर्तन जितना स्टैंड में लगा के रखूँगी। तो कि किचन का काम निपटाने के बाद फिर बाहर का करूँगी, उसके बाद फिर मैं नहाने जाऊँगी। तो यहाँ पे मैं सारे बर्तन वर्तन जमा के रख दिए हैं मैंने। और गाइज़ जो भी मेरे चैनल में न्यू आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर दीजिए। और मेरा ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से आ, मुझे मोटिवेशन मिलती है। तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। एंड यहाँ पे मैं आ गई हूँ बाहर का काम करने के लिए। ये सारे गमले उमले हटाऊँगी यहाँ से और फिर साफ़ सफाई करूँगी और सारे साफ़ सफाई करने के बाद फिर मैं नहाने जाऊँगी। तो ये लास्ट काम और उसके बाद फिर मेरा काम यहाँ का फिनिश हो जाता है। तो यहाँ पे छिपकली आ गई थी, जिससे मुझे बहुत डर लगता है और बहुत अच्छा ही नहीं लगता, बहुत घिनाई भी लगती है उससे। तो यहाँ पे मैं सारे गमले वमले साफ़ कर दी, मतलब सारा कुछ साफ़ करूँगी। और जो ये मनी प्लांट मैंने लगा रखा था, तो ये मनी प्लांट को मैं इधर पे कॉर्नर में मैंने कर दिया है। और इसकी जो मतलब क्या होना चाहिए, इसको मैंने ऊपर की तरफ कर दिया है, जिसमें वो ऊपर की तरफ चढ़े। और यहाँ पे सारे साफ़ सफाई करके मैं फ्री हो गई थी। अब थोड़ा बहुत ये बचा हुआ है, इसको भी धुल देते हैं यहाँ पे सारा, और हटा देती हूँ सारे कचड़े वचड़े को साफ़ कर देती हूँ, फिर जाती हूँ नहाने के लिए। तो गाइज़ यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ नहा कर। ये देख सकते हैं मेरे बाल अभी बहुत गीले हैं और बारिश भी होने लगी थी, तो इतनी जल्दी तो मेरे बाल सूखते भी नहीं हैं। यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी से रेडी होके अब करूँगी पूजा। और यहाँ पे पार्सल वाला भी आ गया था, तो पार्सल भी लेने जाना है। तो पहले यहाँ पे मैं तैयार हो जाती हूँ, तैयार होने के बाद फिर चलती हूँ पूजा पाठ का जो तैयारी करना है वो कर लेती हूँ। तब तक आ जाएगा पार्सल वाला, तो फिर पार्सल लेकर आऊँगी, उसके बाद फिर मैं पूजा पाठ करूँगी। तो ये हो गई हूँ मैं रेडी यहाँ पे। और मैं आ चुकी हूँ किचन में। किचन में अब जो मेरी पूजा की तैयारी करनी है वो सारा कुछ, सारा सामान इकट्ठा करूँगी। जो जितना भी पूजा में सामान लगता है ना, वो सारी बर्तन वर्तन और दूध दही घी जो जो है वो सारा कुछ इकट्ठा करके रख लेते हैं।
तो ये एक थाली में मैंने इसको इकट्ठा कर लिया। यहाँ पे छोटी छोटी जो मेरे पास कटोरियाँ हैं, इन कटोरियों में दूध और दही, शक्कर, घी ये सब निकाल के रखने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं सारा कुछ निकाल के मैंने इसमें रख लिया। अब इसको फटाफट से थाली में रख लेते हैं और फिर चलते हैं। तो ये इसमें थोड़ा सा घी मैंने निकाल लिया है और ये आ, मेरे बेट मेरा बेटा उठ गया है सोकर, तो उसके लिए भी मैंने इसमें मलाई अलग करके, क्योंकि मलाई वो आ, बिल्कुल भी पसंद नहीं करता, इसलिए मैंने मलाई को अलग कर दिया है। और अब इसके लिए दूध निकाल देती हूँ और थोड़ी सी मैं खीर बना लूँगी इसी में भोग के लिए। तो ये इसको रख के आती हूँ, उसके बाद फिर मैं यहाँ पे खीर की तैयारी करती हूँ। तो ये दूध उसके लिए अलग करके रख दिया है ग्लास में, वो उठेगा तब पी लेगा। और यहाँ पे ये देख सकते हैं मैंने सेवई की खीर बनाई है और भगवान के लिए। यहाँ पे बाल बहुत ज़्यादा गीले थे और पूरे बाल मेरे थे, पूरा कपड़ा गीला हो रहा था, बट कोई नहीं, जल्दी जल्दी काम निपटा रही थी क्योंकि मुझे फिर पार्लर भी जाना है, इसीलिए जल्दी जल्दी से काम अपना कंप्लीट कर रही थी। यहाँ पे फूल वगैरह हैं जो तोड़ लेती हूँ मैं, जो मैंने लगा रखे हैं, ये मेरे रोज़ के चढ़ाने के लिए निकाले जाते हैं थोड़ी बहुत। तो यहाँ पे मैं सारे फूल को तोड़ लूँगी और फिर इनको अभी जब पूजा करूँगी तो यही मेरे काम आ जाएंगे। और यहाँ पे हवन करने के लिए मैं जो ये उपले होते हैं उसको मैंने निकाल के रखा और अब चलते हैं पूजा पाठ करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने सारी तैयारी कर ली है, अब कंप्लीट कर लिया है सारा कुछ। और यहाँ पे इसको, इसमें थिक हो गई ये खीर क्योंकि इसमें दूध कम हो गया तो मैंने बनाया और बहुत ज़्यादा डाल दिया था सेवई, इसीलिए ये गाढ़ी हो गई है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई। अब यहाँ पे आ गई हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं मेरे लाला तीनों बैठे हुए हैं। मैंने सारा सामान इकट्ठा कर लिया। यहाँ पे मंदिर है और मेरे सारे भगवान आते नहीं हैं मंदिर में, इसलिए मैंने लाला को तीनों को अलग से बैठाल कर रखा है। और यहाँ पे अब इसमें लाला को स्नान करवाएंगे उनको। तो इससे पहले मैं यहाँ पे स्वास्तिक बना लेती हूँ और ऐसे स्वास्तिक बनाना चाहिए, आप सब भी देख लीजिए। तो ऐसे स्वास्तिक बनाना चाहिए यहाँ पे। और फिर फटाफट से भगवान की पूजा स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लाला को बैठा लेते हैं, ये देख सकते हैं मैंने तीनों लाला को यहाँ पे बैठा दिया है। और अब मेरा बेटा स्टार्ट करेगा पूजा। उसके बाद मैं तो पार्सल वाला आ गया था और उसके बाद मैंने पार्सल लिया और रख दिया उसको वैसे ही। और ये देख सकते हैं मैं यहाँ पे तैयारी कर रही हूँ। यहाँ पे मेरा बेटा पूजा कर रहा है फर्स्ट, क्योंकि उसको ही मैं सिखाती हूँ साथ में अपने साथ साथ पूजा करना कि कैसे करना चाहिए। और वही सबसे पहले उसको ही मैंने करवाया, ये देख सकते हैं उसके हाथ से पहले अभिषेक करवाया, भगवान को नहलाया, जो जो भी मतलब जितना चीज़ें मैं करती हूँ अभिषेक, वो सारी चीज़ों से वो भी करेगा।
ये देख सकते हैं सारी चीज़ों से उसने अभिषेक कर लिया। उसके बाद फिर मैं करूँगी अभिषेक। तो ये हो गया। और अब मैं यहाँ पे भगवान को पंचामृत जो जो मेरे पास है मतलब सामान, उन सब चीज़ों से मैं यहाँ पे उनको स्नान करवा रही हूँ। यहाँ पे दूध, दही, घी जो जो चीज़ें हैं। यहाँ पे बेटा कुछ पूछ रहा था, मैं उसको बताने लगी थी। और यहाँ पे हो गई ये मेरी पूजा फिनिश ही होने वाली है। थोड़ी देर के बाद हवन करूँगी, फिर आरती करूँगी और उसके बाद फिर पूजा पाठ फिनिश, फिर मैं जाऊँगी पार्लर। उसके बाद खाना बनाऊँगी, फिर जाऊँगी पार्लर। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मैंने भगवान को अच्छे से नहला धुला दिया और ये दही लगाकर थोड़ा सा मैं उनको ऐसे घिस देती हूँ ना तो थोड़ी अच्छे से क्लीन हो जाता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे शहद लगाया, घी लगाया तो वो उसके कारण से। अब यह तीनों लाला को मैंने बैठा के पोछा, उसके बाद यहाँ पे इनको कपड़े पहनाए। अब कपड़े पहनाने के बाद इनको टीका चंदन जो जो होता है वो सारा कुछ लगाऊंगी। ये देख सकते हो तीनों लाला को रेडी कर देते हैं, फटाफट से रेडी करते हैं यहाँ पे। उसके बाद फिर मैं, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग जाता है और मुझे ऐसे ही इनको छोड़ना अच्छा नहीं लगता, जब मेरी तबीयत ख़राब रहती है ना तभी बस मैं इनको ऐसे ही छोड़ देती हूँ, मतलब ऐसे नॉर्मल टिक्का लगा देती हूँ, बाकी मैं इनको प्रॉपर तैयार करती हूँ। ये देख सकते हैं। और यहाँ पे हवन किया था तो वो इसको मैं बाहर ले जाके रख रही थी, ये देख सकते हैं मैंने रख दिया। और गाइस मेरा ब्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल में जो भी न्यू आए हैं। और यहाँ पे ब्लॉग को करते हैं एंड, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।